हिंद बच्चों welcome in Hindi class and I am your Hindi teacher. बच्चों, आज मैं आप सबको हिंदी व्याकरण में एक नया चैप्टर पढ़ाऊँगी, क्रिया, जिसे इंग्लिश में क्या कहते हैं, वर्ब। सबसे पहले आप सब ये जानिए क्रिया क्या होती है। क्रिया काम को बताने वाले शब्द होते हैं। जैसे कि बच्चों, इस चित्र में आप सब देख रहे होंगे, सूरज, प्रातः सूरज उग रहा है है ना, और भालू हल चला रहा है। भालू क्या कर रहा है, हल चला रहा है। गिलहरी खेत में बीज बो रही है, कौवा मस्ती कर रहा है, पक्षी उड़ रहे हैं और झरना बह रहा है। तो देखो बच्चों, यहाँ पे सूरज का क्या काम हो रहा है, उग रहा है, यानी उगने का कार्य कर रहा है। गिलहरी बीज बोने का काम करे, भालू हल चलाने यानी हल चलाने का काम कर रहा है। तो जो भी काम किया जाता है वह क्या कहलाता है, वही क्रिया कहलाता है। जो शब्द किसी काम के होने या करने का बोध कराते हैं उन्हें क्रिया कहते हैं। जैसे बच्चों, जोतना, उगना, बोना, है ना, चलाना, मस्ती करना, ये सब क्या है, ये सब क्रिया है। अब देखिए, क्रिया यानी किसान ने खेत जोता और बीज बोए, तो यहाँ पर खेत जोता, इस वाक्य में क्या है, जोता क्या हो गया, क्रिया है, और बीज बोए यानी बोए क्या हो गया, क्रिया हो गया। प्रतीक ने टीवी देखते ही कुछ कहानी लिखी। तो देखो बच्चों, इस वाक्य में भी दो क्रियाएं हो रही हैं। पहला, टीवी देखते देखते हुए, देखते हुए यानी टीवी देखने का भी काम हो रहा है और कहानी लिखने का भी काम किया उसने। तो नहीं, टीवी देखना और लिखना दो का, दो क्रियाएं हुई। कुछ क्रियाएं कार्य करने के अर्थ को प्रकट करती है। जैसे बच्चों, वह क्या कर रहा है, वह दौड़ रहा है। कुछ क्रियाएं हो, होने की बात बताती हैं, जैसे वह क्या है, वह कुत्ता है। यहाँ पर भी देखो क्रिया है, इस वाक्य में भी किसी भी चीज़ का होना, जिस जिस शब्द से किसी भी चीज़ का होना प्रतीत हो वह भी क्रिया ही है। जैसे है, है, था, थे, ये सब क्या है, ये सब भी क्रिया में ही आते हैं। चलिए बच्चों, अब हम पढ़ेंगे क्रिया के भेद। सब आप सबने समझ लिया होगा क्रिया क्या होती है। किसी भी काम का होना या काम का करना क्रिया कहलाता है, ठीक है। तो अब हम पढ़ेंगे क्रिया के भेद। क्रिया कितने प्रकार की होती है। क्रिया, यहाँ पर देखिए बच्चों, ये चित्र दिखाया जा रहा है जिसमें बच्चा क्या कर रहा है, बच्चा सो रहा है और इस चित्र में लड़की पानी पी रही है। तो पहले चित्र में बच्चा सो रहा है और सोने के लिए किसी अन्य वस्तु की आवश्यकता तो नहीं पड़ रही है, है ना। और दूसरे चित्र में बच्चा दूध पी रहा है, यानी उसके पास कोई वस्तु है तभी उसकी सहायता से वह क्रिया कर रही है। तो उनके हाथ में पानी का ग्लास है जिसकी सहायता से पीने का क्रिया संपन्न हो रही है। तो कर्ता जो काम करता है उसे कर्म कहते हैं। यानी बच्चों देखो, यहाँ पे बच्चा सो रहा है में यहाँ पे किसके द्वारा कार्य हुआ जा रहा है? बच्चे के द्वारा, यानी बच्चा क्या हो गया? कर्ता हो गया, ठीक है? और क्रिया क्या है? सो रहा है। ये दो कर्ता और क्रिया पहले चित्र के अनुसार। और दूसरे चित्र के अनुसार लड़की पानी या दूध पी रही है, इस वाक्य में कर्ता कौन हो गया? यानी जो काम को कर रहा है, कौन काम को कर रहा है? लड़की कर रही है, यानी कर्ता कौन है? लड़की है। पी रही है, ये क्रिया है, ठीक है? और यहाँ पे देखो किसके द्वारा कार्य संपन्न हो रहा है, यानी पानी पीने या दूध पीने के द्वारा ये कार्य किया संपन्न हो रहा है, तो किसी अन्य चीज़ की आवश्यकता पड़ रही है, तो यहाँ पर ये पानी शब्द जो है ये कर्म कहलाएगा। क्या कहलाएगा? इस कार्य को संपन्न करने के लिए कर्म की आवश्यकता हो रही है, तो पानी यानी कर्म हो गया। इस प्रकार कर्म के आधार, यहाँ पर देखो बच्चों, कर्म के आधार पर क्रिया के दो भेद किए गए हैं, सकर्मक क्रिया और अकर्मक क्रिया। तो देखिए सकर्मक क्रिया, सकर्मक क्रिया किसे कहते हैं? जिन क्रियाओं के प्रयोग में कर्म की आवश्यकता होती है उन्हें सकर्मक क्रिया कहते हैं। यानी सकर्मक यानी कर्म के साथ, यानी क्रिया जब कर्म होता है उसके द्वारा संपन्न हो तो वह सकर्मक कहलाती है। अब देखिए बच्चों, इसको ध्यान से समझिएगा। इस चित्र में क्या दिखा रहा है? रमन चित्र बना रहा है, ठीक है। और यहाँ पे देखिए लड़की पुस्तक पढ़ रही है, तो यहाँ पे कौन चित्र बना रहा है? रमन बना रहा है, यानी रमन क्या हो गया? कर्ता हो गया, ठीक है। और बना रहा है क्रिया हो गया, तो क्या बना रहा है? चित्र बना रहा है, तो चित्र क्या है? कर्म है। तो कर्ता, कर्म और क्रिया, इस वाक्य में यहाँ पे आपको कर्ता भी है, कर्म भी और क्रिया भी है। इसी प्रकार क्या प्रश्न करने पर अगर हमें प्रश्न का उत्तर, जो भी उत्तर मिले वह कर्म होता है। कैसे आप कर्म की पहचान करोगे? जब आप क्या प्रश्न करोगे, रमन क्या बना रहा है? रमन चित्र बना रहा है, तो चित्र क्या हो गया? कर्म हो गया। इस चित्र में देखिए लड़की पुस्तक पढ़ रही है, तो लड़की क्या पढ़ रही है? तो आप क्या उत्तर दोगे? लड़की पुस्तक पढ़ रही है, तो पुस्तक क्या है? कर्म है, ठीक है। तो सकर्मक क्रिया के साथ क्या लगाकर प्रश्न करने पर कर्म उत्तर के रूप में प्राप्त होता है, ठीक है। जैसे अब समझ में आया सबको कि कर्म क्या होता है। तो बच्चों इस वीडियो में आज इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में आपको मैं क्रिया का दूसरा भेद पढ़ाऊंगी। ओके बच्चों, थैंक यू.